अमूमन जब व्यक्ति किसी मनोरम दृश्य की कल्पना करता है या कोई ऐसी जगह की कल्पना करता है जहाँ से उसे प्रकृति की अवस्था विलक्षण आभा में नजर आए, तो कल्पनाओं के यथार्थ स्वरूप यही होते हैं कि एक नदी बह रही हो और पास में ही एक छोटा सा पत्थर हो जहां हम बैठे हुए हों, समंदर का किनारा हो जहां सुबह सुबह के अंतराल में सूर्योदय नज़र आ रहा हो और हम बैठे हुए हों। कोई फ्लैट फाइनलाइज करने की तरफ जाना है तो सनराइज़ एक बालकनी से दिख रहा है, दूसरे से सनसेट की अप्रोच भी नज़र आती है और उसकी कीमत भी बड़ी ज़्यादा होती है। वहाँ व्यक्ति खुद के जीवन को गुजर बसर के साथ में लेकर चलने की कल्पनाओं को बसाता है और यही प्रकृति का आवरण है जो उसके भीतर के आध्यात्मिक स्तर को बारंबार जागृत करने के लिए कहता है। बारिश हो रही हो और बादलों की ओट के साथ में कोई पहाड़ भी सामने हो और हम बड़े ही इत्मीनान के साथ में बैठे हुए हों, ये कल्पनाएं अमूमन प्रत्येक व्यक्ति के मन में कई बार आती है। और इसी के साथ में लग्जरी की अप्रोच जो मटेरियलिस्टिक पोजीशंस में साथ में चला करती है उसके बारे में भी व्यक्ति सोचता है, परंतु साथ ही साथ में गार्डन कहाँ है, साथ ही साथ में कोई भी नदी है, कोई तालाब है, कोई समंदर है, वो कितनी दूरी के ऊपर है, प्राकृतिक स्थान उस क्षेत्र विशेष के आसपास में कहाँ आ सकते हैं, ये सब कुछ वो जानने का प्रयत्न करता है, क्योंकि मानवीय जिज्ञासा बहुत गहरे से प्रकृति और आध्यात्म के स्वरूप में जुड़ी हुई है। हासिल करने की उत्कट आकांक्षा लगातार मन के भीतर है, परंतु उसका दूसरा स्वरूप प्रकृति के साथ में बहुत गहराई से जुड़ा हुआ है। सत्ताईसवीं मंजिल के ऊपर फ्लैट ले रहे हैं, परंतु साथ ही साथ में कल्पना एक ही स्तर की है और एक ही स्थिति की है कि हमें प्रकृति का नज़ारा बहुत अच्छे से नज़र आने वाला हो, और वो नज़ारा नज़र आता भी है। हम जहाँ पर भी हों प्रकृति अपने स्वरूप को निखार कर सामने रखने वाली होती है, परंतु हम उसको कितना स्वीकार करके चलने वाले होते हैं, वहाँ उस समय हम मौजूद हैं या नहीं, ये महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। इसी वजह से प्रत्येक मानवीय के भीतर आध्यात्मिक चेतना का आधार गहराई से मौजूद है। भौतिकता के स्वरूप को कितना ही देख लीजिए, परंतु आत्मा के कारकाधिपति सूर्य जब सुबह सुबह नजर आते हैं तो व्यक्ति भीतर से तृप्त हो उठता है। वजह क्या है उसके पीछे? जो उसकी आंतरिक चेतना है वो इस प्रकृति के साथ में बहुत गहराई से जुड़ी हुई है। पूर्णिमा के आसपास और द्वितीया के आसपास जब चंद्रमा अपनी उस छवि को सम्मुख रखने वाले होते हैं तो वहाँ पर भी मन के भीतर एक शीतलता पनपने वाली होती है। वो चांदनी रात भी व्यक्ति को बड़ा सुकून एवं संतुष्टि का आधार देती है। इसके पीछे वजह यही है कि मन भी कहीं न कहीं उद्वेलित भाव से निकलकर व्यक्ति को शांत चित्त प्रवृत्तियों में उजागर करना चाहता है।
और जब ये जुड़ाव सामने निकल कर आता है, कैसे भी हो, कहीं पर भी हो, ये पल जब सामने आते हैं और व्यक्ति रुकता है तो वहीं से वो सुकून एवं संतुष्टि के परिभाषाओं की ओट में स्वयं की आध्यात्मिक जागृति को देख पाता है। बहरहाल ये चर्चाएं हैं और इन चर्चाओं के साथ में व्यक्ति खुद को आगे बढ़ाने का प्रयत्न करे तो एक सुंदर वातावरण की स्थिति मन के भीतर आती है, जो आसपास के लोगों को भी आनंदित करने वाली होती है। हम इन चर्चाओं के बाद आपके समक्ष यहाँ 10 मार्च 2024 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा मीन राशि स्थान में रात्रि आठ बजकर चालीस मिनट से प्रवेश करने वाले होंगे। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र स्थितियाँ रविवार, तो वहीं फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष चल रहा है और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। अवकाश के इस दिवस में आप संतुष्टि के साथ में आज का दिवस बिताने वाले होंगे। कोई भी मेजर टास्क अपने लिए स्ट्रेटजी के साथ में लेकर चलनी है, उसके बारे में विचार किया जा सकता है। कहाँ मन अवरोधों के साथ में होगा और कहाँ मन निर्विरोध स्थितियों के साथ में आगे बढ़ने वाला होगा, ये प्रक्रिया अपने साथ गहराई से लेकर चलने की ज़रूरत रहेगी। वहीं इंट्यूशंस की पॉजिटिविटी आपके साथ कंटिन्यूअस नोट पर बनी हुई है, जो यहाँ प्रबंधन संबंधी कामकाज में नैसर्गिक तौर पर आप किसी भी बड़े निर्णय को अपने साथ उजागर करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स है। आपके लिए हायर एजुकेशन को रिलेट करते हुए डिसीजंस भी पॉजिटिविटी के फ्रेम को लेकर हैं। इसी के साथ जो भी महानुभाव मेडिकल संबंधी फील्ड में किसी भी नए प्रपोर्शन की तरफ जाना चाहते हैं, एडवांसमेंट की ओर जाना चाहते हैं, निर्णय में घर परिवार की हामी के साथ में बड़ी ही सरलता से बढ़ा जा सकता है। ये मूल मंत्र बनाइएगा। वहीं वृषभ राशि, आज का दिवस भाग दौड़ भरा है पारिवारिक स्थितियों के साथ में। जो भी कार्य सामने आ रहे हैं उसको हम पूरी ही संलग्न प्रवृत्तियों में लेकर चलने का प्रयत्न करें। मानसिक सुख में वृद्धि के प्रतिबिंब आपके लिए यहाँ पर रहने वाले होंगे। सर्वांगीण लाभ में भी वृद्धि बहुत अच्छे से बनी हुई है। तो वहीं पर माता पिता के साथ में जुड़ाव का केंद्र बिंदु आप अपने लिए लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। जो भी महानुभाव या रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज में फ्रीलांसिंग की ओर जाने की तैयारियों में है, उनके लिए आज किसी भी कार्य का श्री गणेश करना बहुत बेहतर है। वहीं स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में जो पिछला पूरा ही सप्ताह उतार चढ़ाव भरा आपके लिए निकला, अब क्या नवीनता हम लेकर चल रहे हैं, ये मूल आधार अपने भीतर तक काबिज करके चलने की ज़रूरत आपके लिए रहेगी। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में डेवलपमेंट है। होटल इंडस्ट्री, हॉस्पिटैलिटी संबंधी कोई भी क्षेत्र विशेष में आपका कार्यभार जुड़ा हुआ है तो वहाँ पर भी आप बेहतर प्रतिबिंब स्वयं के लिए देख पाएंगे।
मिथुन राशि, भाग्य भावस्थ स्थितियां जो यहाँ पर चंद्रमा की रहेगी वो आध्यात्मिक तौर पर व्यक्ति को वृद्धि के प्रतिमान देने वाली होती है। यात्रा से संबंधित कोई भी कार्य सामने आ रहा है, आप बेहद सुकून एवं संतुष्टि के साथ में आगे बढ़ने वाले होंगे। इस समय में आपको किसी भी चेंज की ओर जाने की अप्रोच घर परिवार के सामने रखनी है तो उस लिहाजा भी इस समय को आप अत्यंत उत्तम अवस्थाओं में देखने वाले हो सकते हैं। निवेदन है आपसे कि आज कोई भी कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट संबंधी डिसीज़न की ओर आप जाना चाहते हैं तो एक बार पुनः विचारशीलता की ओर अग्रसर होइएगा। मन के भीतर की शांत चित्त आभा को लेकर चलने का प्रयत्न करना आपके लिए आवश्यक है। अपने रूटीन के साथ में आप जितना फ्लेक्सिबल रहेंगे उतनी ही पॉजिटिविटी आपके साथ जुड़ती चली जाएगी। कर्क राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी है। कम्युनिकेशन में रिएक्शन लेस होकर चलने की कोशिश कीजिएगा। जो भी महानुभाव यात्राओं से संबंधित कामकाज में खुद को अग्रगामी करना चाहते हैं उनके लिए भी सपोर्टिव फ्रेम बने हुए हैं। जज्बाती होकर निर्णय लेने से बचें तो वहीं इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर जीवन यात्रा को साथ साथ गतिमान करने वाली रहेगी। सोच में किसी भी तरीके की नकारात्मकता एवं रुग्णता को अपने साथ लेकर चलने से बचिएगा। इसी समय अंतराल के साथ में जो पारिवारिक जनों के साथ समय निकलेगा वो आपको एक अलग फ्लॉलेस अप्रोच देने वाला रहेगा, जहां से ये जीवन यात्रा नव संप्रेषण प्रदान करने वाली हो जाती है। हालांकि आज आवश्यकता एकांत की है, आवश्यकता स्वयं के साथ में बैठकर आगे की चर्चाओं को समझने की है। तो वहीं सिंह राशि, व्यापारिक जीवन में आज एक अलग आत्मविश्वास के साथ में आप चलने वाले होंगे। मैन मैनेजमेंट के अप्रोच पर बहुत ज़्यादा ध्यान देकर चलिएगा। जो आप किसी भी मैनेजमेंट संबंधी वर्क के साथ में जुड़े हुए हैं अपनी जॉब में, कई बार कोई अवकाश का दिवस इस तरह से आता है कि हम खुद को री स्ट्रेटजाइज कर पाते हैं, कैसे काम को लेकर चलेंगे उसकी अवधारणा को स्पष्ट कर पाते हैं। वही धारित क्रम आप अपने साथ लेकर चलें। मानसिक सुख की स्थितियों के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब जुड़े हुए हैं। जो वैचारिक विद्रोह कई बार छोटी छोटी बातों से निकल कर आते हैं उनसे पूर्णतया मुक्त रहकर चलने की आपके लिए ज़रूरत रहेगी। निर्णायक मौक़ों पर आपका आत्मविश्वास देखते ही बनता है और वही से सहज संबल स्थितियाँ आपके लिए प्राप्त होती चली जाएंगी। सोच में किसी भी तरीके की नकारात्मकता को लेकर चलने की जो स्थितियाँ होती है उससे बचकर रहिएगा, क्योंकि आज का दिवस विशेष ऊर्जा के प्रतिबिंब आपके समक्ष रखता चला जा रहा है। कन्या राशि, सोच में कोई भी तरीके की नकारात्मकता नहीं पनपने पाए। लोगों के विद्रोह के आगे आप तन कर खड़े हों, ये ताकत आप अपने भीतर तक आत्मसात करके रखें।
जो भी महानुभाव खर्चों की स्थितियों के साथ में खुद को पशुपेश में देख रहे थे, उनके लिए भी सुधार की प्रक्रिया अब इंगित होने वाली रहेगी। जो भी महानुभाव खान पान संबंधी स्थितियों में लंबे समय से दुविधाओं में थे अथवा अपच से संबंधित जो परेशानियां थी, उसमें प्रॉपर बेसिस के ट्रीटमेंट की ओर आपको बढ़ने की ज़रूरत रहेगी। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर नहीं है। हम नैराश्य और आलस्य की स्थितियों से कैसे बचते हैं और कैसे आगे बढ़ते हैं, ये मूल मंत्र अपने साथ आप काबिज करके रखिएगा। बैंकिंग संबंधी कामकाज में लंबे समय से अटकाव मिले हैं तो आज अवकाश के दिवस में क्या नई प्रक्रियाओं के तौर अब हम आगे जाएंगे, ये विचार करने की ज़रूरत रहेगी। बुध प्रधान राशि के महानुभावों को कम्युनिकेशन में रिएक्शन लेस होकर चलने की पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए। तुला राशि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों के साथ में वृद्धि है, तो वहीं पर आप अपनी क्षमताओं के परिचय को बहुत अच्छे से देख पाएंगे। व्यापारिक जीवन में किसी घर परिवार के सदस्य को सम्मिलित करना है तो इस निर्णय में थोड़ा सा रोक कर चलिएगा। स्वास्थ्य मजबूती लिए हुए है, जिसके साथ आप आगे बढ़ेंगे। इंट्यूशंस की पॉजिटिविटी भी यहाँ बनी हुई है, परंतु निवेदन है कि आज आप पुरानी बातों को बारंबार चर्चाओं के मध्य लोगों के साथ लेकर आने से बचें। जो बातें नकारात्मक थी, पशुपेश में डाला, कहीं ना कहीं आपके साथ में धोखे की स्थितियां भी हुई, परंतु आज उसे भूल कर आगे बढ़ जाना अति व्यवस्थित क्रम कहा जाएगा। जो भी महानुभाव किसी भी बड़े निर्णय की तरफ अपनी यात्रा को देखना चाहते हैं, उनके लिए भी ये समय समृद्धि के शीर्ष को निर्मित करने वाला हो जाता है। स्पष्टता इस बात की भी रखिएगा। और ये भी आपसे हम कहना चाहेंगे कि जो भी कार्य आपने हाथ में ले लिया है उसके अंतिम सिरे के निभाव तक आप स्वयं को आगे की ओर बढ़ाते चले जाइएगा। वृश्चिक राशि, बेसलेस फियर की अप्रोच के साथ में स्वयं को संभालने का प्रयत्न करें। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में बनी हुई है। ये वो समय जहां कम्युनिकेशन में रिएक्टिव होने से आपको बचना चाहिए, तो वहीं पर मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में यदि आपका जुड़ाव है तो आज नए अनुभवों की तरफ जाना, कुछ नया सीखने पढ़ने की तरफ जाना, उस लिहाजा ये समय आपके लिए श्रेयस्कर स्थितियों को निर्मित करेगा। आईटी फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए आज का दिवस चुनौतियों को हटा रहा है और आप जिस समृद्धि की स्थिति की तरफ जाना चाहते हैं अपने कामकाज में, कोई फ्रीलांसिंग संबंधी वर्क है, किसी ऑर्गेनाइजेशन को आपने स्टेब्लिश किया है, अब उसको आगे बढ़ाने की जो प्रक्रिया होती है उसमें जो आधारभूत परिवर्तन आने चाहिए उसकी पूरी पूरी स्नेहिल आशा आपके समक्ष रहने वाली रहेगी। धनुराशि, नौकरी पेशा जीवन में अनौपचारिक तौर पर हो रही मुलाकातों को अधिक तवज्जो देकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। अपने रूटीन के साथ में फ्लेक्सिबल रहने की रिक्वायरमेंट है। आत्मविश्वास अपने चरमोत्कर्ष को छूकर आगे बढ़ता चला जा रहा है। बृहस्पति प्रधान राशि के महानुभावों के लिए जो कई बार छोटी छोटी बातों में नकारात्मकता निकल कर आती है, उससे हटकर चलने की ज़रूरत रहेगी। तो वहीं आपके लिए यहाँ पर नए कामकाज की जो शुरुआती स्थितियाँ होती है वो भी बेहतरी के प्रतिबिंब पूर्ण रूपेण देने वाली हो सकती है।
इस समय में भाइयों तथा मित्रों के साथ में संबंधों को जो संभालने की प्रक्रिया होती है उस ओर चलने का प्रयत्न आप ज़रूर करने वाले रहें, ये निवेदन। वहीं विदेश संबंधी कार्यों में बेहतर संकेत आपको प्राप्त होने वाले रहेंगे, जो कि आगे की ऊर्जा एवं ऊष्मा का प्रतिबिंब आपके लिए बनाकर रखे हुए है। मकर राशि, देखिए द्वितीय भावस्थ चंद्रमा है, धनागमन में आपके लिए वृद्धि है। रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी के फ्रेम को आप यहाँ स्वयं के लिए लेकर रहने वाले होंगे। वहीं पर जो कोई भी व्यक्ति विशेष के साथ में मुलाकात हो रही है, हम एक्स्ट्रा कॉन्शियसनेस अपने साथ लेकर चलने वाले रहें, जिससे कहीं न कहीं स्थिरगामिता साथ में निकल कर आती चली जाए। इच्छा शक्ति का प्रभावी क्रम आपके साथ बना रहेगा। माता पिता के साथ छोटी छोटी बातों में उलझनों से बचकर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए है। ये ही वो समय है जहाँ पर आपके भीतर का आध्यात्मिक परिप्रेक्ष्य निरंतरता के प्रतिबिंब आपको देने वाला रहेगा। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में पॉजिटिविटी के फ्रेम्स यहाँ बने रहने वाले होंगे, ये स्पष्टता सामने है। ऑटोमोबाइल तथा मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज के साथ में यहाँ पर आप एक बेहतर प्रवाह क्रम को अपने लिए देखते चले जाएंगे। ये मूल मंत्र भी अपने साथ में बनाकर रखने का प्रयत्न आप ज़रूर करने वाले रहें। मकर राशि के महानुभावों के लिए यहाँ पर मन के भीतर जो संतोष की व्याप्ति होती है वो भी निरंतर बढ़ने वाली होगी। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, आत्मविश्वास में वृद्धि, तो वहीं पर चंद्रमा आज रात्रि अंतराल तक कुंभ राशि स्थान में रहेंगे। इसी वजह से गृहस्थ पक्ष के साथ में भी किसी समझौते की तरफ चलना है, जो लंबे समय से पशुपेश वैचारिक विद्रोह डिस्टर्ब कर रहे थे, उससे हटकर जो बढ़ना होता है, ये प्रक्रिया अपने साथ आप लेकर चलिएगा। माता पिता के साथ जो संतुष्टि के भाव भरे क्रम होते हैं उसको आप बनाकर रखने का प्रयत्न करें। कुंभ राशि के महानुभावों को चाहिए कि अटकाव और भटकाव की यात्रा से मुक्त रहकर जो सिरे सामने होते हैं उनको बड़ी ही गहराई से आप अपने साथ में लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। अपच से संबंधित समस्या जो लंबे समय से परेशान कर रही थी उसमें आपके लिए अब रिलीफ आ सकता है। तो वहीं कोई भी कंस्ट्रक्शन संबंधी कार्य जो कि अवरोधों के साथ में था वहाँ से भी अब आप खुद को फ्लॉलेस अप्रोच में फिर से देखने वाले होंगे। मीन राशि, यहाँ आपके लिए आज खर्चों की अधिकता बनी रहेगी। जो अज्ञात भय संबंधी स्थितियाँ होती है परेशान कर सकती है। सोच में किसी भी तरीके की नकारात्मकता जो व्यक्ति को बार बार घेरती है और पशुपेश में डालती है, उसे संभलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहाँ आपके लिए है। मीन राशि के महानुभावों को चाहिए कि आप किसी भी बड़े निर्णय की तरफ जाना चाहते हैं तो अपनी ऊर्जा को बड़े ही संरक्षित क्रम के साथ में रखकर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा, वहीं से स्पष्टता निकल कर आने वाली होगी।
तो वहीं जो भी महानुभाव यहाँ स्वयं को किसी व्यक्ति विशेष के साथ कामकाजी स्तर पर जोड़ना चाहते हैं, उनके लिए भी संभावनाएं मूर्त रूप लेती चली जा रही है। धार्मिक आयोजनों के साथ में जुड़कर चलना संतुष्टि का एक प्रखर प्रवाह आपके लिए रखने वाला रहेगा, जिसमें आप निरंतर गतिमान होने का कार्य कर सकते हैं। ये स्पष्टता ज़रूर आप रखने वाले रहें। तो वहीं विद्यार्थी वर्ग पुनः एकाग्रता की स्थितियों को काबिज करके अपने साथ में चलने वाले रहेंगे, ये स्पष्टता बनी हुई है। तो ये था 10 मार्च 2024 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।